मर्दों के जीवन में सेक्स का आनंद लेने का समय बहुत ही कम है। एक बार आप 50 की उम्र पार करोगे, 55 की तरफ बढ़ने लगोगे, तब शीघ्र पतन, इरेक्टाइल डिसफंक्शन, लिंग में कड़कपन न आना, ब्ला ब्ला ब्ला, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में आ जाएगी। और महिलाओं के लिए तो और भी मुश्किल है। एक बार कोई महिला जो है 45 साल की उम्र पार करती है, मतलब वो मेनोपॉज की तरफ अग्रसर हो जाती है, उसकी तरफ दौड़ लगाती है और उसकी योनि में सूखापन आने लगता है। और सेक्स करना एक बहुत ही मुश्किल कार्य होता है, उनके लिए ही नहीं बल्कि उनके जो मेल पार्टनर है उनके लिए भी। तो इसलिए किसी कवि ने क्या खूब कहा है कि चाहत है कमसिन इसके हैं दो दिन, चाहत है कमसिन इसके हैं दो दिन, इन दो दिन में से एक दिन तो दे दे। क्या आप ऐसा बोल पाएंगे अपनी पत्नी को, अपनी गर्लफ्रेंड को, अपनी लिव इन पार्टनर को कि जो चार दिन तेरे मेंस्ट्रुअल साइकिल के आ रहे हैं, माहवारी के, उसमें से एक दिन तो दे दे यार मुझे। चलो चलो एक दिन नहीं, आधा दिन तो दे दे, दो दिन दे दे। नहीं बोलेगी, वो कहेगी कि मोहब्बत बंद है सनम, चार दिन तक मोहब्बत बंद है क्योंकि पेट में दर्द है, मूड खराब है, बहुत बहुत ब्लीडिंग हो रहा है। ऐसे ही समझो कि व्रत रखती है कोई लड़की या महिला, चार व्रत तो रख ही लेती है मंथ में, ऊपर से नवरात्रि आ जाता है, गौरी व्रत आ जाता है, दस टाइप के व्रत आते हैं लड़कियों और महिलाओं के जीवन में। तो समझो कि जब व्रत आता है तब तो वो सेक्स करती नहीं है, मोहब्बत पे ताला लग जाता है। और दूसरी बात यह है कि चार दिन की जो ये जवानी है ये भी बीत जाएगी आपकी अगर वो चार दिन माहवारी के आते रहेंगे और हम लोग कुछ कर नहीं पाएंगे। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं जो कहते हैं कि माहवारी के दौरान आपको सेक्स नहीं करना चाहिए? पहली बात तो ये है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल और माहवारी के समय आपको बिल्कुल सेक्स करना चाहिए, ये मैं आपसे कह रहा हूँ। दस से ग्यारह साल का रिसर्च मैंने किया है इस विषय पर और आज मैं आपको सटीक जानकारी दे रहा हूँ। और मेरा जो ये रिसर्च है अमेरिकन रिसर्चर्स पे बेस्ड है। उन लोगों ने कहा है कि जी हाँ, माहवारी जब आती है या मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है, पीरियड्स आता है, उस समय आप सेक्स कर सकते हैं। जीवन में समय इतना कम है, चार दिन भी क्यों आप व्यर्थ करना चाहते हैं? आप इतने कामुक इंसान हैं, आप एक दिन भी सेक्स के बिना नहीं रह सकते, अपने हाथों का प्रयोग करेंगे। या हो सकता है महिलाओं के लिए भी खतरे की बात है, खतरे की घंटी है, क्योंकि वो चार दिन माहवारी के आएँगे तब कहीं उनका मेल पार्टनर कहीं इधर उधर मुँह ना मार ले। आजकल फेसबुक और व्हाट्सएप का ज़माना है बॉस, कहीं इधर उधर मुँह मार लिया, वो सेक्सी सेक्रेटरी जो ऑफिस में है वो तो इसी मौके की तलाश में रहती है। पास में पड़ोस में रहने वाली वो खूबसूरत लड़की, आंटी, काम वाली बाई, न जाने कहाँ हाथ मार देगा वो। मर्द तो मर्द होते हैं, इसलिए आपको समझना है। आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि मेंस्ट्रुअल साइकिल में अगर सेक्स करना है तो कैसे करना है। इसका मतलब मेरा ओपिनियन ये है कि सेक्स करना ही चाहिए माहवारी में, लेकिन कैसे करना चाहिए वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और आपको श्योरली इस बारे में जानना होगा, और अगर जानना है तो आपको एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। अगर आप माहवारी के समय सेक्स करते हैं अपनी वाइफ के साथ, अपनी प्रेमिका के साथ, अपने लिव इन पार्टनर के साथ, तो आप उन पर एहसान कर रहे हैं, आप पुण्य का कार्य कर रहे हैं। हमारे देश में बहुत पुरानी प्रथा चली आ रही है, जो हमारे घर पर दादी नानी ये जो डोकरियाँ होती है ना, डोकर डोकरियाँ, ये हमेशा ऐसा बिहेव करती हैं जैसे किसी महिला को अगर या किसी लड़की को पीरियड्स आ जाता है तो वो ऐसा सोचती है कि यार ये तो अछूत हो गई, इसको ज़मीन पे सुला देती थी। हमारे परिवार में ऐसा हुआ, मैंने अपनी आंखों से देखा है। अब वो बात नहीं है, लेकिन उसको चूल्हा चौका करने की इजाज़त नहीं होती है। मंदिर में वो जा नहीं सकती है, वो कोई भी पोथी पढ़ नहीं सकती है, वो खाना भी नहीं बना सकती है, उसे कोई छू नहीं सकता है, ऐसी हालत। अरे भाई, ये एक नेचुरल प्रोसेस होता है, ये होना ही होना है। मैं आपको समझाऊं कि एक्चुअली क्या होता है कि जैसे कोई औरत है, अब जब पीरियड उसको आया है, इससे पहले हम टाइम मशीन में पहले जाते हैं, मतलब पास्ट में जाते हैं और समझते हैं कि चौदह दिन पहले जब उनका एक रिलीज़ हुआ एग, और वो एग जो रिलीज़ हुआ वो शुक्राणु को ढूंढता है, ठीक है, तो ढूंढ रहा है, वो वो एग जो कह रहा है कि मुझे एक अजनबी की तलाश है, मुझे चाहिए एक शुक्राणु जिससे मिलकर मैं बच्चा बना दूं, ऐसा वो एग सोचता है जो कि ओवरी से निकला है।
और अगर उसे शुक्राणु मिल जाता है, अगर आपने कॉन्डोम नहीं लगाया और उस वक्त वो चला गया चौदह दिन पहले जब आपको पीरियड आया किसी महिला को उससे पहले, तो फिर वो एग उसके साथ मिल जाता है। बहुत सारे शुक्राणु रहते हैं, जैसे आप लोग कैसे एक सुंदर लड़की रहती है, हजारों लड़के उसके पीछे जाते हैं, एक को ही मिलती है, है कि नहीं? ऐसे ही हजारों करोड़ों शुक्राणु लाखों निकल जाते हैं जो कि वीर्य में रहते हैं और वो मिलना चाहते हैं, और वो जो एग है वो एक से ही मिलती है। और जब वो मिलती है और मिल जाती है तो फिर वो गा, गाना गा लेती है कि मिल गए मिल गए आज मेरे सनम, आज मेरे ज़मीं पर नहीं है कदम। और लड़की की शादी नहीं हुई हो तो उसकी तो एल लग जाती है लाइफ की, मदर सिस्टर हो जाती है ज़िंदगी की, क्योंकि प्रेगनेंसी ठहर जाती है। लेकिन अगर आपने कंडोम यूज़ किया है, शुक्राणु नहीं पहुंच पाया वहाँ तक, तो फिर एग क्या करेगा, वो तो अकेला है बेचारा। तो यूट्रस की जो लाइनिंग रहती है वो शेड हो जाती है। अगर वो एग मिल गया और समझो कि वो जायगोट बनेगा, आगे बच्चा बनेगा, तब तो साइकिल ही रुक जाएगा, पीरियड आएगा ही नहीं। लेकिन अगर वो नहीं मिला है तो नेचुरल प्रोसेस है कि जो यूट्रस की लाइनिंग है वो थोड़ी-थोड़ी ढहती है और ब्लीडिंग होती है। इतनी सिंपल सी बात है। इसमें क्या है रिलीजन का संबंध? इसमें रिलीजन, अगर किसी लड़की को पीरियड आ गया है तो पड़ोस में रहने वाले शर्मा अंकल को क्यों तकलीफ होती है, मुझे समझ में नहीं आता है। हमारे घर में डोकरियां हैं, जो बुढ़ी औरत हैं, उनके कान, अरे पीरियड आ गया, अरे बाप रे पीरियड आ गया, अरे इसको ये कर, ज़मीन पे सुला दो इसको, ये बाबा किचन में हाथ नहीं लगाना चाहिए, अरे मंदिर नहीं जाए। अरे कब तक यार, विदेशों में ऐसा होता ही नहीं है। विदेशों में तो महिला चर्च चली जाती है, खाना भी बनाती है माइक्रोवेव पे मस्त, और सेक्स भी करती है। ये पुरानी बात है कि ना ना बाबा सेक्स करना नहीं, ना बाबा ना पीरियड आ गया है अभी सेक्स नहीं करना है। ऐसे कितने यूट्यूब क्रिएटर्स आ रहे हैं, नहीं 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 ये तो पाप है। आप देखना, ये टाइप करके देखना टॉपिक, दाढ़ी वाले ऐसे बहुत सारे आ रहे हैं, महिलाएं भी आ रही है, नहीं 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 करना है। अरे विदेशों को आप फॉलो करते हो, हाथ में आपके आईफोन है, एडिडास का जूता पहना है, जॉर्डन की कैप पहनी है, तो सोचो भी उनकी तरह है ना यार। फिर ऐसे पुराने दकियान उसी तरीके से क्यों सोचते हो? ऐसे तो फिर हमारे देश में सारे कल्चर मानो, सती प्रथा होती है, फिर धक्का मारोगे औरत को? कितनी मुश्किल से औरत उस स्टेज से निकल के आई है आज सामने। औरत की कितनी मुश्किल, कितनी फेस हुई है। पहले महिला के हस्बैंड जब मर जाते थे तो उसकी शादी नहीं करवाते थे वापस, और महिला पढ़ लिख जाए तो ये सोचना था हमारे देश में कि उसका हस्बैंड तो मर जाएगा अगर लड़की पढ़ लिख गई तो, कोई औरत पढ़ लिख गई तो। ये तो हालत थी हमारे देश की पहले, ब्रिटिशर से आने से पहले। तो हमने बहुत सारी चीज़ें छोड़ दी, तो इसको भी छोड़ दो यार। मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं गारंटी दे रहा हूँ कुछ भी नहीं होगा। आप डरते हो कि अरे बाप रे ब्लीडिंग हो रहा है, क्या होगा? कुछ नहीं होगा, मैं आपको बताता हूँ, मेरे साथ बने रहिए। मैं बिल्कुल Saral Bhasha में आपको समझाऊंगा इस बारे में।
क्योंकि चैनल जो आप देख रहे हैं इसका नाम Saral Bhasha है। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अतुल। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। जो भी बातें मैं खुले रूप से दिल से कर रहा हूँ, अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। बहुत सारे लोग पुराने विचारधारा के ऑर्थोडॉक्स होंगे, उन तक ये बात पहुंचानी है दोस्त। अगर पहुंचानी है तो फ्रेंड से शेयर भी करिएगा और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। तो सेक्स आपको करना है और सेक्स करने से आप भला कर रहे हैं उस लड़की का, उस औरत का। पहली बात, क्यों भला कर रहे हैं? क्योंकि जब औरत जो है उसको पीरियड्स आते हैं, मतलब अंदर से ब्लड निकल रहा है और अंदर जो उनकी योनि है उसमें थोड़ी हल्की सूजन भी आ जाती है, तो इस वक्त क्या होता है कि उनका मूड एकदम ख़राब हो जाता है। वो किसी भी चीज़, ये सामाजिक कारणों के कारण कि यार अछूत जैसा बिहेवियर करोगे किसी के साथ में, पार्शियलिटी करोगे तो खुश कैसे रहेगा? ये डोकरियों ने माहौल बिगाड़ रखा है अपने देश में यार, बदल दो इनको। ये तो मर खप जाएंगे यार, पर हमारी जनरेशन को, आपकी जनरेशन को नई नई चीज़ें सिखा जाएंगे और दकियानूसी बना जाएंगे। ऐसा होना नहीं है। मॉडर्न इंडिया में हमको आगे बढ़ना है, समझो बात को। तो क्या बात है कि इनका मूड ख़राब हो जाता है और थोड़ा पेट में हल्का दर्द रहता है, इनको हल्का फीवरिश भी लगता है, इनका मन बहुत उदास रहता है कि यार चार दिन हम अपने पति की सेवा नहीं कर पाएंगी, हम तो ससुराल गेंदा फूल टाइप की है, हम तो सती सावित्री टाइप की है, रोज़ ही पति की रोज़ लेते हैं और उनको खुश कर देते हैं, लेकिन अब हम नहीं कर पाएंगे। तो ये भी उनके मन में ग्लानि भाव आ जाता है एक तो। और दूसरी बात है तबीयत ख़राब की, यार नहीं पेट दुख रहा है, और कभी-कभी ऐसे सिम्टम्स नहीं भी होते तो भी उसको लेटे लेटे क्या करेगी औरत, कुछ काम है नहीं, कब तक टीवी देखेगी, वो परेशान होती है। तो अगर आप सेक्स करते हैं इस वक्त, तो सेक्स करने से क्या है, डोपामिन और एंडोर्फिन्स नाम के जो हार्मोन्स महिला के माइंड ब्रेन से रिलीज़ होते हैं, और जब ये रिलीज़ होते हैं तो किसी भी इंसान को, महिला भी इंसान ही होती है, उसे वो खुश करता है। तो ये जो डिप्रेशन और फ्रस्ट्रेशन आता है ना, इससे महिला बाहर आ जाती है। नंबर वन, आप उन पे एहसान कर रहे हैं तो अच्छा है आप कर रहे हैं, ठीक है। आप ऐसा सलमान खान तो नहीं आप कहते हैं कि मुझ पे कोई एहसान मत करना कि मैं तुम पे एहसान नहीं करूँगा, ऐसा कुछ कहा उसने, लेकिन आप तो एहसान कर सकते हैं। वो तो आपके दिल के इतने करीब है, आपकी प्रेयसी है, आपकी वाइफ है, आपकी लाइफ पार्टनर है, आपकी सोलमेट है, उसका भला ही चाहेंगे आप, उसके दुश्मन तो आप हैं नहीं। तो इससे मैंने बताया कि ऐसे हार्मोन्स रिलीज होते हैं, इससे वो खुश हो जाती हैं। दूसरी बात है कि जो पेट में दर्द हो रहा है और योनि के आसपास अगर दर्द हो रहा है, सूजन हो रहा है, सेक्स करने से आप वो दर्द भी कम हो जाता है। फीवरिश लग रहा है, हाथ पाँव में दर्द हो रहा है, ये भी कम हो जाएगा। अमेरिकन रिसर्चर्स ने बोला है, ये मेरी नहीं मान रहे हो, अमेरिकन रिसर्चर्स को तो मानोगे कि वो पुराने ज़माने की दकियानुसी बातें मानोगे? कब तक मानोगे यार? कम कम बाहर निकलो इस चीज़ से। अच्छा, और बेस्ट सेक्स पोजीशन जो है वो मिशनरी पोजीशन है। इस समय जो है आप काउगल वगैरह ट्राई ना करें। काउगल पोजीशन क्या होता है कि औरत आपके ऊपर चढ़ जाती है, क्योंकि वो ब्लीडिंग होता है इसलिए आप न करें। और दूसरा जो है आपको ये ध्यान रखना है कि मिशनरी पोजीशन ही रखना है। मिशनरी पोजीशन करने से क्या है कि वो औरत लेट जाती है, आप उनके ऊपर हैं या साइड से आइए, साइड बाय ऊपर भी ना चढ़िए, साइड से आइए, स्पूनिंग करिए, पीछे से भी कर सकते हैं, तो उससे काफ़ी फ़ायदा होगा। और counter on the counter sex ना करें इसमें, और कोई भी ऐसा टाइप का उछल कूद ना करें, धीरे धीरे सेक्स करें, थोड़ा ध्यान रखिए, आपको बहुत उत्तेजना हो रही है। और औरत को तो जब मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है उस वक्त ज़्यादा ही उत्तेजना होती है। और एक पॉजिटिव बात भी ये है कि प्रेगनेंसी के चांसेस जब मेंस्ट्रुअल साइकिल हो आ जाता है उस समय बहुत ही कम होते हैं। अगर आपकी कोई कुंवारी गर्लफ्रेंड है, 18-19 साल की है, गोरी गोरी प्यारी प्यारी, आपने पटा लिया है उसे, आप खुद भी 20-21 साल के हैं, तो आप दोनों सोच रहे हैं कि हम लोग आगे बढ़ जाएं, जब उसको मेंस्ट्रुअल साइकिल आएगा उस वक्त आप सेक्स करिए तो प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत कम हैं। पिल खिला देना बाद में, लेकिन कम चांसेस हो जाते हैं। दूसरी बात यह है कि नॉर्मली जो आप सेक्स कर रहे हैं उसमें योनि थोड़ी सूखी रहती है, पर इस केस में क्योंकि ब्लड है वहाँ पर, इसलिए लुब्रिकेशन भी ज़्यादा रहता है, आपको इन आउट करने में आसानी भी रहेगी। शावर सेक्स का आप इंजॉयमेंट ले सकते हैं। अगर शावर में आप सेक्स करेंगे तो क्योंकि पानी बहता रहता है, तो अगर ब्लीडिंग होता भी है, थोड़ा ब्लड भी निकलता है, वो पानी में बह जाएगा, नाली में बह जाएगा। और चादर के ऊपर जहाँ आप कर रहे हैं कुछ प्लास्टिक मैट वगैरह बिछा लीजिए। सफ़ेद चादर का प्रयोग बिल्कुल मत करिए, नहीं तो ऐसा लगेगा ना सेक्स करने का कि कोई मर्डर तो नहीं हुआ यहाँ पे, इतना ब्लड निकल आएगा। वो आपको ध्यान रखना है। और आप देखेंगे कि फर्स्ट और सेकेंड डे जो रहता है वो यूजुअली कम ब्लीडिंग के रहते हैं डेज। जो फर्स्ट डे कम ब्लीडिंग का रहता है, सेकेंड से ज़्यादा ब्लीडिंग चालू होता है। तो आप फर्स्ट डे सेक्स कर सकते हो, सेकेंड बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रहा है तब मत करो, थर्ड में ज़्यादा होता है, फिर थर्ड के बाद शाम तक कम हो जाता है, फोर्थ में तो एकदम कम हो जाता है। तो फोर्थ में आप कंफर्टेबली कर सकते हो, फर्स्ट में भी आप कर सकते हो, लेकिन सेकेंड थर्ड में थोड़ा कम करना है, अवॉइड करना है। और देखिए ये थोड़ी ना बोल रहा हूँ मैं कि हार्ड कोर ही करना है, आपके पास तो खुला मैदान है, उनके होंठ है चूसने के लिए, उनकी बगल है जहाँ पर आप बगल को चूस चाट सकते हैं, अपनी लिंग को वहाँ रगड़ कर वहीं वीर्य छोड़ सकते हैं, उनकी नाभि पे प्यार कर सकते हैं, उनके बूब्स के बीच में लिंग को घिस सकते हैं, बूब्स को भी चूमते हैं, चाटते हैं। हाँ, इस वक्त <laughs> आप चाहें तो कर सकते हैं, पर अच्छा नहीं लगेगा आपको। मुख मैथुन नहीं करना है, गुदा मैथुन आप कर सकते हैं, गुदा सेक्स कर सकते हैं। इतनी सारी टांगों को चाटना चूसना है, जांग है, गर्दन है, इतनी जगह है, तो आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि यार मैं सिर्फ योनि का ही काम, वो तो तीन चार मिनट का वो भी करो, उससे बहुत फ़ायदा होगा, उनको दर्द नहीं होगा, क्रैम्प्स नहीं आएंगे, मूड इम्प्रूवमेंट हो जाएगा, ब्लीडिंग भी कम हो जाएगा। ज़्यादा ब्लीडिंग होती है किसी को तो उसको ब्लीडिंग भी कम होने लगेगा। ये सारे फ़ायदे हैं। लुब्रिकेंट भी आपको नेचुरल मिल रहा है, आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा। तो इतने सारे फ़ायदे हैं और सब जगह प्यार करो, ओवरऑल पैकेज है, खुला मैदान है दोस्तों आपके लिए, ज़रूर करना चाहिए। तो आज मैं खुले रूप से चैलेंज पेश कर रहा हूँ और ये बात ओपनली कह रहा हूँ कि मेंस्ट्रुअल साइकिल में सेक्स करना चाहिए और कैसे करना चाहिए मैंने आपको बता दिया। अगर आपको बुरा लग रहा है तो यार मुझे गाली ज़रूर देना, मुझे गाली भी चलेगी, मेरी चमड़ी तो बहुत मोटी है, मुझे अंतर नहीं पड़ता। अच्छा लगा हो, अगर लगा कि हाँ रेवोल्यूशनरी विचार है, अच्छे विचार हैं, ये हमारे देश की संस्कृति को नहीं, बुरी संस्कृति नहीं, संस्कृति तो पॉजिटिव होता है, बुरे जो रीति रिवाज चले आ रहे हैं, जो वो डोकरी और डोकर चलाते आ रहे हैं पुराने, अगर उनको बदल सकेंगे हम, तभी हम नए भारत का निर्माण कर पाएंगे, है कि नहीं? तो आपके कमेंट्स ज़रूर ज़रूर भेजिएगा, अच्छे कमेंट्स या बुरे जो भी हो मुझे सब मंजूर होंगे, ठीक है? तो ज़रूर भेजिएगा और आपके कमेंट्स का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसे ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।